हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। अभी हम आलोचकों के कथन के सीरीज में आचार्य रामचंद्र शुक्ल के संपूर्ण इतिहास ग्रंथ पर ही विचार किया था। अब इसके अगली कड़ी में हम आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के हिंदी साहित्य के इतिहास, उपन्यास, निबंध और आलोचना में जितने भी महत्वपूर्ण कथन हैं उनको एक जगह संकलित किया है और मुझे पूरा उम्मीद है कि यह एक जेनुआइट ही ऐसा कर सकता है और आपके लिए भविष्य की जितनी भी परीक्षाएँ होने वाली हैं या फिर आगामी महीनों में परीक्षाएँ होने वाली हैं उनके दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसलिए इस वीडियो लेक्चर को अंत तक ज़रूर देखने की कोशिश कीजिएगा और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण कथन हैं आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो हम क्रमशः देखने की कोशिश करते हैं कि परीक्षा के दृष्टिकोण से कौन-कौन से ऐसे कथन महत्वपूर्ण हैं जो कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा कहे गए हैं। तो पहले कोटेशन पर बात करें तो आदिकाल के संदर्भ में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का कहना है कि आदिकाल अत्यधिक विरोधी और व्याघातों का युग है। ठीक है, दूसरा कोटेशन है कि यह पुष्य संभवतः अपभ्रंश का प्रसिद्ध कवि पुष्यदंत है जिसका आविर्भाव नौवीं शती में हुआ। हमीर रासों के बारे में वो जिक्र करते हुए कहते हैं कि हमीर शब्द अमीर का विकृत रूप है जो किसी पात्र का न होकर एक विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुआ है। अगले कोटेशन की बात करें तो उनका अपभ्रंश के बारे में कहना है कि दोहा या दूहा अपभ्रंश का अपना छंद है, उसी प्रकार जिस प्रकार गाथा प्राकृत का अपना छंद है। विद्यापति के बारे में कहते हैं विद्यापति श्रृंगार रस के सिद्धवाक कवि हैं। ठीक है, भक्ति आंदोलन को उन्होंने लोक जागरण कहा था। इसके साथ ही परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट कोटेशन है कि भक्ति आंदोलन को भारतीय चिंतन धारा का स्वाभाविक विकास माना था उन्होंने। ठीक है, भक्ति आंदोलन भारतीय चिंतन धारा का स्वाभाविक विकास है। अगला कोटेशन है कि लेकिन जोर देकर कहना चाहता हूँ कि अगर इस्लाम ना आया होता तो भी इस साहित्य का बारह आना वैसे ही होता जैसा आज है। नाथ पंथ के बारे में उनका कहना है कि नाथ पंथ या नाथ संप्रदाय के सिद्ध मत, सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत और अवधूत संप्रदाय नाम भी प्रसिद्ध हैं। भक्ति आंदोलन के संदर्भ में उनका कहना है कि भक्ति आंदोलन के पूर्व सबसे शक्तिशाली धार्मिक आंदोलन गोरखनाथ का भक्ति मार्ग ही था। गोरखनाथ अपने युग के सबसे बड़े नेता थे। एक तरीके से उनका कथन है गोरखनाथ के बारे में। ठीक है, आगे इसी से जुड़ते हुए एक और कथन है कि शंकराचार्य के बाद इतना प्रभावशाली और इतना महिमान्वित भारतवर्ष में दूसरा नहीं हुआ। मतलब कि गोरखनाथ के बारे में ये बात कही जा रही है और शंकराचार्य के बाद उनका महत्वपूर्ण नाम है, ऐसा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी अपने इतिहास में लिखते हैं। अगला कोटेशन है, हिंदी साहित्य के हजारों वर्षों के इतिहास में कबीर जैसा व्यक्तित्व लेकर कोई लेखक उत्पन्न नहीं हुआ। महिमा में यह व्यक्तित्व केवल एक ही प्रतिद्वंदी जानता है, वह तुलसीदास। आप जानते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के इतिहास संबंधी चिंतन में कई जगह आपस में बहस भी है और एक दूसरे की खंडन करते हुए नई स्थापनाएं दी गई हैं, जिसमें कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जायसी, सूरदास और तुलसीदास को स्थापित किया, तो उनके बरक्स आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर को साहित्य के केंद्र में लाया। तो कबीर नामक जो किताब है उसमें से इस कथन को लिया गया था। अगला कोटेशन है, हजारी प्रसाद द्विवेदी के कबीरदास बहुत कुछ को अस्वीकार करने का अपार साहस लेकर अवतीर्ण हुए थे। ठीक है, भूमिका में द्विवेदी जी ने लिखा है, वे दरिद्र और दलित थे, इसलिए अंत तक वे इस श्रेणी के प्रति की गई उपेक्षा को भूल न सके। उनकी नस नस में इस अकारण दंड के विरुद्ध विद्रोह का भाव भरा था। कबीर के संबंध में ये अगला कोटेशन है कि कविता करना उनका लक्ष्य नहीं था, फिर भी उनकी उक्तियों में कवित्व की ऊंची ऊंची चीज़ प्राप्य है। कबीर के बारे में ही आगे लिख रहे हैं, वे साधना के क्षेत्र में युग गुरु थे और साहित्य के क्षेत्र में भविष्य सृष्टा। संस्कृत के कूप जल को छुड़ाकर उन्होंने भाषा के बहते नीर में सरस्वती को स्नान कराया। उनकी भाषा में बहुत सी बोलियों का मिश्रण है, क्योंकि भाषा उनका लक्ष्य नहीं था और अनजान में ही वे भाषा की सृष्टि कर रहे थे। आगे कोटेशन है कि सच पूछा जाए तो आज तक हिंदी में ऐसा ज़बरदस्त व्यंग लेखक पैदा ही नहीं हुआ। उनकी साफ चोट करने वाली भाषा, बिना कहे भी सब कुछ कह देने वाली शैली और अत्यंत सादी किंतु अत्यंत तेज प्रकाशन भंगी अनन्य साधारण है। हमने देखा है कि बाह्याचार पर आक्रमण करने वाले संतों और योगियों की कमी नहीं है, पर इस कदर सहज और सरल ढंग से चकनाचूर कर देने वाली भाषा कबीर के पहले बहुत कम दिखाई दी। व्यंग्य वह है जहाँ कहने वाला अधरोष्ट में हंस रहा हो और सुनने वाला तिलमिला उठा हो, और फिर कहने वाले को जवाब देना अपने को और भी उपहासास्पद बना लेना हो जाता हो। ये कबीर नामक जो पुस्तक है उससे लिया गया है और पृष्ठ संख्या भी दिया गया है। आगे कबीर ही के पुस्तक में लिखते हैं, भाषा पर कबीर का ज़बरदस्त अधिकार था, वे वाणी के डिक्टेटर थे। देखिए ये कोटेशन कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि किसने कहा था। बाकी उसके आगे का जो वाक्य है आप देख रहे होंगे, जिस बात को उन्होंने जिस रूप में प्रकट करना चाहा उसी रूप में भाषा से कहलवा लिया, बन गया तो सीधे सीधे नहीं तो दरेरा देकर। कई बार तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का कोटेशन पूछ लिया जाता है। भाषा कुछ कबीर के सामने लाचार सी नज़र आती है, उसमें मानो ऐसी हिम्मत ही नहीं है कि इस लापरवाह फक्कड़ की किसी फरमाइश को नहीं कर सके और अ-, अकह कहानी, अकथ कहानी को रूप देकर मनोग्राही बना देने की तो जैसी ताकत कबीर की भाषा में है, वैसी बहुत कम लेखकों में पाई जाती है। इस प्रकार यद्यपि कबीर ने कहीं लिखने की प्रतिज्ञा नहीं की, तथापि उनकी आध्यात्मिक रस की गगरी से छलके हुए रस से काव्य की कटोरी में भी कम रस इकट्ठा नहीं हुआ। तो ये देख रहे हैं कि कबीर के बारे में किस तरीके से आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपने विचार व्यक्त किए हैं। आगे उन्होंने लिखा है, कबीर में के बारे में ही लिखा है, कबीर के पूर्ववर्ती सिद्ध और योगी लोगों की आक्रमण, आक्रमणात्मक उक्तियों में एक प्रकार की हीन भावना की ग्रंथि या इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स पाया जाता है। वे मानो लोमड़ी के खट्टे अंगूरों की प्रतिध्वनि है, मानो चिलम न पा सकने वालों के आक्रोश हैं। उनमें तर्क है पर लापरवाही नहीं, आक्रोश है पर मस्ती नहीं है, तीव्रता है पर मृदुता नहीं, जबकि कबीरदास का सर्वप्रधान गुण है एक जीवन है। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिस तरीके से परीक्षा में प्रश्नों के पूछने के पैटर्न धीरे धीरे चेंज हो रहे हैं और गंभीरता से अंदर तक सवाल पूछे जा रहे हैं, उस दृष्टिकोण से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे लिखते हैं, इसीलिए अखड़ता कबीरदास का सर्वप्रधान गुण नहीं है। वस्तुतः कबीरदास ने यह अखड़ता योगियों से विरासत में पाई नहीं है। ठीक है, इस प्रकार वे अक्खड़ आदत से ही थे, स्वभाव से तो वे फक्कड़ ही थे। देख रहे हैं, अगर कोई भी सेंटेंस पूछ लिया जाएगा तो परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाएगा, इसलिए इसको आप सब गंभीरता से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। कारण वे मूलतः भक्त थे, योगी नहीं। कई बार कबीर को लेकर कहा जाता है कि वो भक्त थे, कि समाज सेवक थे, कि उपदेशक थे, कि क्रांतिकारी थे, क्या थे। यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी का मानना है कि वो मूलतः भक्त थे, योगी नहीं थे, किंतु उनकी भक्ति भी विशेष प्रकार की थी। कारण बता रहे हैं, भक्ति के अतिरेक में उन्होंने कभी अपने को पतित नहीं समझा, क्योंकि उनके दैन्य में भी उनका आत्मविश्वास साथ नहीं छोड़ देता था। उनका मन जिस प्रेम रूपी मदिरा से मतवाला बना हुआ था, वह ज्ञान के गुण से तैयार की गई थी। इसलिए अंधश्रद्धा, भावुकता और हिस्ट्रिक प्रेमोन्माद का उनमें एकांत अभाव था। ठीक है, तो ये कबीर के बारे में हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किस तरीके से लिखा है, इसको आप ध्यान में रखिए। अगला कोटेशन कबीर के से संबंधित ही है। कबीर ज्ञान के हाथी पर चढ़े हुए थे, पर सहज का दुलीचा डाले बिना नहीं भक्ति के मंदिर में प्रविष्ट हुए थे, पर खाला का घर समझकर नहीं, बाह्याचार का खंडन किया था, पर निरुद्देश्य आक्रमण की मंशा से नहीं, भगवत विरह की आँच में तपे थे, पर आंखों में आंसू भरकर नहीं, राम को आग्रहपूर्वक पुकारा था, पर बालकोचित मचलन के साथ नहीं। सर्वत्र उन्होंने एक समता बैलेंस रखी थी, केवल कुछ थोड़े से विषयों में वे समता खो गए थे। अकारण सामाजिक उच्च नीच मर्यादा के थोड़े से विषयों में वे समता खो गए थे। अकारण सामाजिक उच्च नीच मर्यादा के समर्थकों को वे कभी क्षमा नहीं कर सके। भगवान के नाम पर पाखंड रचने वालों को उन्होंने कभी नहीं छूट दी। दूसरों को गुमराह बनाने को उन्होंने कभी तरह देना उचित नहीं समझा। ऐसे अवसरों पर वे उग्र थे, कठोर थे और आक्रामक थे, पर गुमराह लोगों की गलती दिखाने में उन्हें एक तरह का रस मिलता था, व्यंग करने में उन्हें जैसे तृप्ति मिलती थी। ठीक है, तो ये कबीर के बारे में है। आगे लिखते हैं, ऐसे थे कबीर, सिर से पैर तक मस्त मौला, सद्भाव में फक्कड़, स्वभाव में फक्कड़, आदत से अक्खड़, भक्त के सामने निरी, वेशधारी के आगे प्रचंड, दिल के साफ, दिमाग के दुरुस्त, भीतर से कोमल, बाहर से कठोर, जन्म से अस्पृश्य, कर्म से वंदनीय। तो देखिए अगर ये कोटेशन आ जाएगा तो आपका आंसर होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। इतना जितना कोटेशन मैंने बताया सब कबीर के बारे में था। अब देखिए सूरदास के बारे में उनका कहना है, सूरदास ही ब्रजभाषा के प्रथम कवि हैं और लीला गान का महान समुद्र सूरसागर ही उसका प्रथम काव्य है। आगे लिखते हैं, सूरदास जब अपने विषय का वर्णन शुरू करते हैं तो मानो अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे दौड़ा करता है, उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपकों की वर्षा होने लगती है, संगीत के प्रवाह में कवि स्वयं बह जाता है। ये सूरदास के बारे में वो लिख रहे हैं। आगे तुलसीदास के बारे में लिखते हुए कहते हैं कि लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय कर सके। देखिए इतना दूर परीक्षा में कई बार सवाल पूछा जाता है, क्योंकि भारतीय जनता में नाना प्रकार की परस्पर विरोधनी संस्कृतियाँ, साधनाएँ, जातियाँ, आचार निष्ठा और विचार पद्धति प्रचलित है। बुद्ध देव समन्वयकारी थे, गीता में समन्वय की चेष्टा है और तुलसीदास भी समन्वयकारी थे। तो एक तरीके से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कोटेशन है, परीक्षा में लगातार आता रहता है। आगे वो छायावाद में कुछ कवियों पर चर्चा करते हुए लिखते हैं कि उदाहरण के लिए छायावादी मूल भावधारा से पृथक किंतु विश्वासों में संपूर्ण स्वच्छंदतावादी फक्कड़ कवि बालकृष्ण शर्मा नवीन की उद्दाम आवेगों वाली कविताएँ इसी काल में लिखी गईं। सब कुछ छोड़कर आगे बढ़ जाने की, घर फूंक कर मस्ती से इनकी रचनाएँ आकंठ भरी हुई हैं। तो ये एक तरीके से बालकृष्ण शर्मा नवीन के बारे में उनका कहना है। नवीन के बाद भगवती चरण वर्मा आते हैं, जिनमें मस्ती है, उल्लास है और अपने आप के प्रति दृढ़ विश्वास है। वे अनासक्त भोक्ता की भाषा में सुंदर और सौंदर्य की महिमा और अपनी मस्ती के गान गाते हैं। तो देख रहे हैं दोनों आधुनिक कवियों के बारे में उनकी उनका ये विचार है। आगे प्रेमचंद के बारे में लिखते हुए कहते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी कि वे अपने काल में समस्त उत्तरी भारत के संपूर्ण साहित्यकार थे। ये कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। ये आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का कोटेशन है। आगे वो लिखते हैं, वास्तव में तुलसीदास और भारतेंदु हरिश्चंद्र के बाद प्रेमचंद के समान सरल और जोरदार हिंदी किसी ने नहीं लिखी। समझ देख रहे हैं कि अगर प्रेमचंद से संबंधित इस तरीके कोटेशन आता है तो हजारी प्रसाद द्विवेदी का होगा।
अगला जो कोटेशन है प्रेमचंद से संबंधित ही है कि दुनिया की सारी जटिलताओं को समझ सकने के कारण ही वे निरी थे, सरल थे। धार्मिक ढोकोसलों को वे ढोंग समझते थे, पर मनुष्य को सबसे बड़ी वस्तु समझते थे। उन्होंने ईश्वर पर कभी विश्वास नहीं किया, फिर भी इस युग के साहित्यकारों में मानव की सद्वृत्तियों में जैसा अडिग विश्वास प्रेमचंद का था, वैसा शायद ही किसी और का हो। असल में नास्तिकता भी उनके दृढ़ विश्वास का कवच थी। वे बुद्धिवादी थे और मनुष्य की आनंदनी वृत्ति पर पूरा विश्वास रखते थे। तो देख रहे हैं कि प्रेमचंद के बारे में उनका क्या ख्याल है, क्या विचार है। आगे निबंध की परिभाषा देते हुए लिखते हैं कि निबंध व्यक्ति की स्वाधीन चिंता की उपज है। निबंध व्यक्ति की स्वाधीन चिंता की उपज है। अब यहाँ पर उनके कुछ निबंध से संबंधित कोटेशंस को लिया गया है, जिसमें कि अशोक के फूल से एक कोटेशन है कि अशोक है कि आज भी उसी मौज में है। देवदारू के बार बार कंपित होने, होते रहने में एक प्रकार की मस्ती है। कुटज वैसे अदना फूल है, पर ऐसा मनस्वी और मस्त है कि कठोर पाषाण को भेद कर पाताल की छाती चीर चीर कर झंझा तूफान को रगड़ कर जीने का रस खींच लेता है। तो देवदारू, अशोक के फूल, कुटज इनके प्रमुख निबंध हैं, उनसे ये कोटेशंस लिया गया है। कालिदास से संबंधित भी उनका एक निबंध है, कालिदास की लालित्य योजना सीरीज के फूल, उनसे ये कोटेशन लिया गया है। जब धरती और आसमान जलते रहते हैं तब भी यह हजरत न जाने कहाँ से अपना रस खींचते रहते हैं और मौज में आठों याम मस्त रहते हैं। ये सीरीज के फूल के बारे में चर्चा की गई है। आगे लिखते हैं, कबीर बहुत कुछ इसी सीरीज के समान ही थे। हर उनके निबंध में भी कहीं ना कहीं कबीर का जिक्र आ जाता है, क्योंकि वो काफ़ी प्रभावित थे कबीर से। मस्त और बेपरवाह पर सरस और मादक, कबीर बहुत कुछ इसी सीरीज के समान ही थे, मस्त और बेपरवाह पर सरस और मादक। और तो और अपने क्लासिकी संयम के विख्यात कालिदास भी इसी प्रसंग में याद आए बिना नहीं रहते, और द्विवेदी जी को ये लगता है ऐसा, ठीक है। और आगे उसी के बारे में लिखते हैं, कालिदास भी जरूर अनासक्त योगी रहे होंगे। सीरीज के फूल फक्कड़ा फकड़ाना मस्ती से उपज सकते हैं और मेघदूत का काव्य उसी प्रकार के अनासक्त अनाविल उन्मुक्त हृदय से उमड़ सकता है। ये सब उनके निबंधों से लिए गए हैं कोटेशन। मेघ यक्षों की उस जाति का नहीं है जो केवल संचय करना जानते हैं, यह तो उन क्षण जन्मा मानवों की जाति का है जो केवल लुटाना जानते हैं। दोनों हाथों से लुटाते हैं, लुटाते हैं, लुटाते हैं, तीन बार लिखा है। ऐसे फकड़ों का क्या ठिकाना, अड़े तो अड़ गए, ढले तो ढल गए। मेघ भी उन्हीं मस्त मौला लोगों की टोली का जीव है। किधर चलने को वे किधर निकल गए। दुख दुखी कहाँ नहीं है, संतप्त किस दिशा में नहीं मिलते हैं। जिसने दुखियों का दुख दूरने का व्रत ले रखा हो उसका कार्यक्रम क्या होगा। तो एक तरीके से हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों से ये सब कोटेशंस लिए गए हैं। ना मेघ महाशय को रास्ता अवश्य बता देना चाहिए, पता नहीं ये फक्कड़पन झूमते झामते लष्टम पष्टम। देखिए भाषा शैली को, जब तक अलका पहुँचेंगे तब तक यक्ष प्रिया की क्या दुर्दशा हो जाए। एक तरीके से यक्ष यक्षिणी का जो प्रसंग आता है उसके संदर्भ में ये लिखा गया है। कहाँ मेघ, कहाँ कालिदास और कहाँ कबीर। कबीर पर तो योग का प्रभाव था ही, कालिदास भी अनासक्त योगी निकल आए। आगे लिखते हैं बाणभट्ट, उनके उपन्यासों से संबंधित भी कुछ कोटेशंस लिए गए हैं, जिसमें कि बाणभट्ट, अनामदास का पोथा, पुनर्नवा, ठीक है, ये उनके फेमस उपन्यास रहे हैं। तो सबसे पहले बाण का नामकरण और संस्कार। ऐसे कृति पिता का मैं पुत्र था, जन्म का आवारा, गप्पी, अस्थिर चित्त और घुमक्कड़। मैं घर से जब निकल भागा था तो अपने गांव, अपने साथ गांव के अन्य छोकरों को भी फोड़ ले गया था। वे सब अंत तक मेरे साथ नहीं रहे तो भी मैं गांव में बदनाम तो हो ही गया था। मगध की बोली में बंड पूंछ कटे बैल को कहते हैं। देखिए बंड का अर्थ यहाँ पर पूंछ कटे बैल को कहते हैं। वहाँ यह कहावत मशहूर है कि बंड आप आप गए, साथ में नौ हाथ का पगार भी लेते गए, सो लोग मुझे बंड कहने लगे। इसी को बाद में संस्कृत शब्द बाण में जोड़ा। वैसे मेरा असली नाम दक्ष था। देखिए इंपॉर्टेंट है काफ़ी, बाणभट्ट की आत्मकथा का जो उपन्यास है उससे संदर्भित ये कथन लिया गया है और अंत में बाण कैसे बना था उसका पूरा उसने हिस्टोरिकल तरीके से बता दिया और असली नाम भी बता दिया कि क्या है, दक्ष था। ठीक है, आगे लिखते हैं कि कहाँ भोजपुरी बंड और कहाँ संस्कृत बाण, लेकिन जब सर्जनात्मक कल्पना है, गल्प हाँकने का संकल्प, तो ध्वनि विज्ञान क्या क्या करेगा। बाण बंड हो गए। आत्मकथा में बाण ने बड़ी व्यथा के साथ स्वीकार किया है कि इसी सहानुभूति हृदय ने तो इसे आवारा बना दिया। ठीक, तो जो भी बाणभट्ट की आत्मकथा पढ़ा होगा उसको ये कोटेशन, ये प्रसंग समझ में आ रहा होगा। आगे लिखते हैं, यह सहानुभूति हृदय आवारापन की ही नहीं फक्कड़पन की भी कुंजी है। बाणभट्ट में मस्ती की यदि कुछ कमी है तो उसकी पूर्ति कवि मित्र धावक धोई से हो जाती है। अगला कोटेशन है कि जिसकी दुनिया निर्लिप्त मस्ती की दुनिया है, जिस बात से अन्य कवि द्रवित हो जाते हैं उससे भी वह अपनी मस्ती का खाद्य निकाल लेता है, और जिसका विश्वास है कि कवि विधता नहीं बेधा करता है, अपांग बाण से नहीं व्यंग बाण से। ठीक है, अपंग यहाँ पर होना चाहिए। निर्दयता से पान खाए हुए और पुष्पों से सुसज्जित कविवर धावक प्रथम दर्शन में ही अपनी छवि से चौथे दर्जे के किसी लोकप्रिय गीतकार को मात देते नजर आते हैं। उपन्यास के अंत में अनामदास की टिप्पणी का यहाँ पर उल्लेख किया गया है। से पता चलता है कि छांदोग्य में एक से एक फक्कड़ विचारक मिलते हैं जो रूढ़ियों के बिल्कुल कायल नहीं।
अगला कोटेशन है, गाड़ीवान रैनवक रैनको को संभवतः इसी विलक्षणता के कारण नायक के रूप में चुना गया है, जो जाने क्यों हर समय अपनी पीठ खुजलाया करता है। रैक्व के फक्कड़पन का इससे बड़ा प्रमाण और क्या होगा कि पहली बार उसने राजा को उपदेश देना अस्वीकार कर दिया कि अन्न और सोना का उपहार भी लौटा दिया, लेकिन दूसरी बार जब राजा अपनी सुंदरी कन्या को साथ लेकर गए तो फक्कड़ ऋषि प्रसन्न हुए और राजा की सुंदरी कन्या का मुख अपनी ओर उठाकर बोले कि हे शूद्र, इस सुंदर मुख के कारण तुम मुझे बोलने को बाध्य कर रहे हो। अनामदास को अपनी टिप्पणी में लिखना पड़ा कि औपस्तिकपाद के प्रसंग में फक्कड़ और अक्खड़ उपस्थित की कोई भी चर्चा न होना कुछ समझ में न आने वाली बात है। मेरी जन्मभूमि शीर्षक से इन्होंने एक लेख लिखा था। द्विवेदी जी ने अपने इलाके में निवासियों के फक्कड़पन स्वभाव की चर्चा की है। द्वाबा का यह मध्यवर्ती भूभाग है जिसे गंगा और सरयू जैसी दो महानदियों का कोप बराबर सचेत सहते रहना पड़ा पड़ा है। इस भूभाग का इतिहास ही निरंतर बनते और मिटते रहने का है। एक अजीब प्रकार की मस्ती और निर्भयता इन लोगों के चेहरे पर दिखती है। क्या इस मस्ती और निर्भीकता का स्रोत विपत्ति के इन थपेड़ों में तो नहीं? आगे कुछ और कोटेशंस हैं जो कि निबंधों से हैं। अशोक के फूल से यह कोटेशन लिया गया है कि आध्यात्मिक ऊंचाई तक समाज को बहुत थोड़े लोग ही पहुंच सकते हैं, बाकी छोटे मोटे दुनियावी टंटों में उलझे रह जाते हैं। वे आध्यात्मिक आदर्श को विकृत कर देते हैं। आम फिर बौरा गए निबंध से है कि आम मंजरी मदन देवता का अमोघ बाण है। अशोक के फूल से ही कि आसमान में निरंतर मुक्का मारने में कम परिश्रम नहीं है। अगला कोटेशन है, बसंत आ गया, कमजोरों में भावुकता जाता ज़्यादा होती होगी। अशोक के फूल से कमेंट है कि कथन है, कर्मफल का सिद्धांत भारतवर्ष की अपनी विशेषता है। पुनर्जन्म का सिद्धांत खोजने पर अन्यान्य देशों के मनुष्यों में भी पाया जाता है। कहते हैं दुनिया बड़ी भुलक्कड़ है, केवल उतना ही याद रखती है जितने से उसका स्वार्थ सधता है, बाकी को फेंक कर आगे बढ़ जाती है। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट कोटेशन अशोक के फूल से लिया गया है। घृणा और द्वेष से जो बढ़ता है वह शीघ्र ही पतन के गह्वर में गिर पड़ता है। अशोक के फूल से यह कथन लिया गया है। जब तक तुम पुरुष और स्त्री का भेद नहीं भूल जाते तब तक तुम अधूरे हो, अपूर्ण हो, आसक्त हो। यह बाण भट्ट की आत्मकथा से लिया गया कोटेशन है। जब तक हमारे सामने उद्देश्य स्पष्ट नहीं हो जाता तब तक कोई भी कार्य कितनी ही व्यापक शुभेच्छा के साथ क्यों न आरंभ किया जाए वो फलदायक नहीं होगा। ये कुटज से लिया गया है। जितना कुछ इस जीवन शक्ति को समर्थ बनाता है उतना उसका अंग बन जाता है, बाकी फेंक दिया जाता है। ये अशोक के फूल से है।
जिन स्त्रियों को चंचल और कुल भ्रष्टा माना जाता है उनमें एक दैवी शक्ति भी होती है। ये बाणभट्ट की आत्मकथा से है। बाणभट्ट की आत्मकथा से ढेर सारे कोटेशंस आते हैं स्त्रियों को संदर्भ में रखते हुए, तो उसको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट है कि पंडिताई भी एक बोझ है, जितनी ही भारी होती है उतनी ही तेज़ी से डुबोती है। जब वह जीवन का अंग बन जाती है तो सहज हो जाती है, तब वो बोझ नहीं रहती। अशोक के फूल से लिया गया है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ। परीक्षाओं में ये लगातार आता रहता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के इतिहास ग्रंथ, निबंधों, उपन्यासों और आलोचना से संबंधित जो महत्वपूर्ण कोटेशंस थे, कथन थे, उनको एक जगह संकलित करने की कोशिश की। उम्मीद है कि आप सभी को पसंद आया होगा। कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए कि ये आपको लेक्चर कैसा लगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।